सतनाम शिरिवाहे गुरू सहब जीयो हम अवगण भरे एक गुण नाही अम्रत चाड विखै विखखाई माया मोहो परम पैपुले सुतदारास्यों प्रीत लगाई एक उतम पंथ सुनयों गुर संगत तेह मिलंत जम तरास मिटाई एक अरदास पाट की रत की गुर राम दास त्राखो शरणाई जप योजन अरजन देव गुरू फिर संकट जोन गरब ने आयो परम सन्मान्यो गुरू गुरू खाल्चा सासंगत जी वाहिगुरू जी का खाल्चा वाहिगुरू जी की फते चल रहे लड़ी बार परसंग तांतां शिरी गुरू हरकोविन साहिप जी माहरा जी दे अधे आए अड़ताली में बेच अज अपां वेद पटांदा रूपतार आएदा परसंग सर्वन करांगे जी आओ बड़े प्रेम नाले हैं परसंग सर्वन करिये पगत गुरू जी दे नेड़े बैठके ओना दे दर्शन करके बड़ा सुखपा रहे सान मानों शान्त चित शिवजी मुनिया दे इक अठवेच बैठे होन इस तरह शोब गुणा वाले पगत गुरू जी पास बैठे हन शीरिगुर अर्चन देवजी दे दर्शन जीमें अम्रत होवे ते पगतां दे नैणा दे डूने उसनू पी रहे होन पास बैठे त्रिप्त नहीं सी हो रहे जीमें जीमें बचन सुन्दे हन तिमें तिमें परसं होन्दे हन माहा सुशील प्रेम वेच पूरण प्रभू सिम्रन दा उपदेश दे रहे हन जद पकतां दे जान दा समा होया विख्या ता सारे अपने अपने स्थाना नू चले गए फिर वेध स्रीर तार के आए ते शिरी गुरु अरजन देव जी पास जाके उना ने बंदना किती ओच जेत वेच गुरु जी दी अनेक पांथ दी उस्तती करना चौदे हन जासकारण गुरुजी ने जगत विच अवतार तर्ण कीता है उस दी उस्तती करंदी ओना दे मान विच महान अविलाशा सी एस उनके सुरुत्याने सोख पाके कथा बारे विचार करके पुछया वेदा ने किमे मनुख़ श्रीर तर्ण कर ले इस गलनों विस्थार नाल परगट करो पाई वीर सिंग जी लिख दे हन वेदा दा पटा दा रूप तार्न करके अवतारा दी उस्तती करन लेई ओना हिंदुआ दिया परमानक पुस्त का विच भी लिख्या है जेहा के तुलसी करित रमायन दे उत्तर कांड आंक स्ताई विच लिखा है के जद राजा राम चंदर जी बनवास्तों मोड के अयोद्या पुझ के तखते बैठे तां वेदा ने पटांदा रूप तार्न के ओना दी बड़ी उस्तत की थी हे सिखो साथकुर जी दी महिमा सुनो जिस नाल मन इच्छत फल प्राप्थ होंदा है जिमें सारे वेदा ने शुरूप तार्न कीता ओह सारा प्रसंग तानू मैं सुना दिन्दा है कांशी विच सारे वेद वासा कर दे हन अते जिते सारियां विद्यामादा इकाठ है निता प्रती ब्रामदा निर्ना होंदा है जिसनो पढ़न अते विचारन नाल भुद्धी वद्धी है एक समय उत्थे वेद रेंदे सान ओना ने अपने हिर्दे विच बहुत हंकार कीता ब्रामदा निर्ना साड़े पासों ही होंदा है असी ही गोण अगोण ते विचार कर दे है नहीं ता जगत विच आंधकर फैल जावे जगत विच साड़ा ही स्रेष्ट प्रकाश होंदा है अग्यानी मुनोख साड़े पसों ही ग्यान प्राप्त करके मुक्ती पौंदा है ते उस दे दुनियावी बंदन कटे जान दे है पारवराम ने जाद वेदा दी एह गती वेखी जीनानू बहुत हंकार हो गया सी ता ओना ने विचार बनाई एनानू जगत विच जनम दिन दा है ता के सारे फेर फेरा के जेड़ा साड़े विकारां दा मूल हंकार है उसनू एना दे दिला विचों पोट दिया किरपा दे सागर पार ब्रहम ने इस तरह हिरदे विच तार्न कीता फेर सारे विदानू आकाश बनी होई मनुखा स्रीर तार्न करो तो अडे हिरदे विच जेड़ा हंकार दा विकार है ओ तुसी निश्वल हंकार कर रहे हो इस गलनू चंगी तरह जान लो गुरू तो बगैर हिरदे विच परकाश नहीं होंता है क्योंकि परकाश दा मूल साथ गुरां दी दे है तो अडे सारे दुख दूर हो जानगे गुरू तार्न करो जिथे किथे वेख दे हो सत्गुरू बगैर शांती पराप्त नहीं होंती इस करके अपना हित वेख के सिख बनो एक-एक वेद चार-चार स्रीर तार्न करो ब्रह्मा भी तो अड़े नाल मनुखी स्रीरता अर्ण करे ओ जिते किते तो अड़ी रख्या करेगा अते तो अड़े सारे विगना नू दूर करेगा इस तरह आकाश बनी होई इस परकार सुनके सारे चुको हो गए ते फिर सारे वेद बहुत हैरान होई ब्रह्मा समेथ 12 होके ओना ने मनुखा स्रीरता अर्ण किता एक-एक वेद ने चार-चार्च रूपता अर्ण किते ओना दी मैं तो अनू नाम दस दा हां पहला शामवेद ने एह रूपता अर्ण किते जिना दिनाहन, मत् eli जालप, बल, अते हरबंस रिग वेद ने जड़े चारू बनाए ओहन, कल्य, जाल, नाल अते कलसहार यूजर वेद ने जड़े चारू बनाए ओहन, टल, सल, जाल अते पाल्य ए सारे ब्रह्म्न वाँशनाल समंध थान फिर अथर्वन वेद ने जड़े चार स्रीरता अनकिते ओना विच स्रेष्ट कीरत गोईंद अते साधरंग नुगिनों स्रेष्ट चोथे पाट ब्रह्मा दा पिखा नाम सी जड़ा एना सारे वेच बहुत कुतम सी ब्रह्मन स्रीरा दा नाम पाट पया गया ओह उमर वेच बहुत वड़े हिकोज है सन ओह इकठे होके हेततार के देशां वी देशां वेच गूरू दी खोज कारन लगे जिनने भी जग वेच पांथ पर चले थान ओह ओना सारे पास चलके गए गीरी अते पूरी आद जो सन्यासियां दियां किसमा हन ओना पासों भी बड़े प्यार नाल बचन सुने जोग दा अभियास कारण अते कान पाटे जोगियां दीवी महान संगत कीती ब्रामचारी तपसी वेरागी अते होर जिनने भी पांथ सन साब पास जाके ओनाने अपनी विथ्या कही स्रेष्ट पर लोग दी साधना करनवले एक साल तक जाग वेच गुरु खोई दे रहे आपस वेच केंदे सन के जेड़ा चेतनु शांती देवे ऐसा गुरु किते नहीं विख्या है देशां विदेशां वेच फेर के जद हार गए तम बहुत ही उदास हो गए हंकार उत्तर गया केंदे सन के असी जोदों दे जाग वेच आए हां विकार बिना कुछ नहीं वेख्या इस करके साध गुरु सबतों वड़ा है जिसनों मिलके जेतनों शांती पराप थुन्दी है सारे हंकार रहत हो गए जाद अमरत स्रोवर वाले पासे आए अनेका लोका पासों महिमा सुनी के शीरी गुर अरजन देव जी सोख देन वाले सत्गुरु हन पिखे सहित सारें ही मिलके दर्शन वास्ते जेतना शौक वदाया गुरु जी दे गुणा बारे सुनके मान विच शांती आ गई शीरी गुर अरजन देव जी दे नामदा सिम्रन करन लगे सारे हरमंदर साह विच पहुंचे जद दर्शन कीते ता अजीब परकारदा मनोहर सुरू बेख्या सियाम सुरू बड़ा अनुपम है चार बहाहन सुन्दर मुखडा स्रेष्ट शोब अदाकार है चारे पासी महान जोती जग रही है अते अनेका ही सनेमर होके नमसकार कर रहे हैं लच मी अपने कार कमला नाड चर्न कमलनू जो अत कोमल हन बड़ी प्रीत नाड पलोस रही है महा विश्णू दी वड़ी शोबा है नेतर बड़े चोड़े हन अते दोमे कोने लाल हन सारे अंगां ते सुन्दर गहने शोब रहे हन अते गले वजन्ती माला पाई है सिर्थे मुकट है केस नरम, काले अते कुंगरे ले बड़े शोब रहे हन वेद सुरूब जेड़े स्रेष्ट ब्रह्मन सन उनाने गुरु जीनू महा विश्णू रूब वेख्या ओनानू सिख्या देनी सी इस करके गुरु जीने अजेहा अपना सुरूब बनाया ऐसा सुरूब एक के हरान रहे गए शीरी हरमंदर साहे विच बैठे सुन्दर शोबा पा रहे हैं महा विश्णू दा रूप बड़ा मनोहर है जिस दाते आंतार के जोगी वीलू वायवान हो जान्दे हैं खड़े होके उस्तत करन लगे जिना दे प्रेम ने व्याकुल कर जेता है हे दया दे स्मुंदर दीना बंदू किरपालू तो अडे चरना दे नमस्कार है तुसी नाश रहत अते परकाश रूप हो अजित हो नाश रहत हो आद रहत हो अते अनुपम हो महा राजयां दे राजयां देवी राज रूप हो सदा हर एक विच वस्दे हो अते सदा ही निरलेव रहन्दे हो जून रहत नाश रहत एक रूप हो अते जन्व रहत हो मेनू केणा नहीं होदा कौन था नू ब्यान कर सकदा है निराले वचित्तर अते आस्रा रहे थो साब तो अड़े विच हन अते तुसी सारें विच बीराज रहे हो एक अकाश वांग सारे ही फाब रहे हो ब्रहमंड विच एक अखंड दे तुसी ही तार्न किती है अते पाप पेठवाले पासे हन महान समुंदर कोख विच है अते सारे द्रख्त तो अड़े रोम हन हे प्रभु जी तुसी ही मुक्ति दाता हो अते तो अड़े विच ही पाताल हन शीरी गुर्ण नानक देव जी वेदियां दी वांश विच पैदा होय हन देह तारी मनुख ओना दा जाप ही जब दे हन कल युग विच ओनाने दया तार के नाम जपाया है तुसी सिख़्ी पंत चलाया है जिसनों प्राप्त करके मनुख तार गए हन शीरी गुर्ण अंग देव जी बड़े किरपालो रूप होय हन उना ने कदे भी करामात नहीं सी विखाई उना ने डूंगे हिर्दे विच बड़े पारी बलनु जरया उना ने नाम दे के बहुत सिख़्ादा उदार किता फिर बाबा मोरी जी दे पिता पावशिरी गुर्ण अमरदा जी दा रूप तारन किता उना ने महान पंथ सिख़्ी दा बहुत विस्तार किता चार चकां वेच सुन्दर कीरती होई गुरु जी ने बहुत परचारक मंजियां दे के परचारका नो भी गुरु बना दता फिर शिरी गुरु रामदास जी दा विशाल परकाश होया को ओर कड़ युग वेच अंदेर चाया होया सी उना ने आके वजाला किता उना दे पुतर दे रूप वेच तोड़ा परकाश होया है हे महान गुरु जी तो अनू नमस्कार है नमस्कार है नमस्कार है इस तरह उना ने अश्टक उस्तत कीती ते मान इच्छत फाल पाया फिर सारे दीन होके गुरु जी दे चर्ना नाड लग गए फिर शिरी गुरु अर्जन देव जी ने अपना असल रूप सारे ब्रामणा नू बखाया पुछन लगे तुसी किस कारण देल दी इच्छा अनुसार निपन प्रभु रूप तार लेंदे हो प्रभु जी किते रेंदे हन होन किते चले गए हन साड़े पास की सोच के आई सन पिखा जड़ा सबना दा मुखी सी दीन होके बोले है पिखे वाज रहे ओ सांत हों टोल साथ बहुतेरे डिठे सन्यासी तपसी है मुखों ए पंड़त मिठे मैं साद़ों दी खोई किती है अते कई पवितर पुरुख विखे हन सन्यासी तपी अते ब्रामण सारे ही बड़ी मिठी जवान वले हन मैं एक साल तक पठगदा रहां पर कोई भी साथ संत मेरी तसली ना करवा सकया मैं लोका नू केंदे यां अते परचार करदे सुने यां पर ओना दी रेणी बेणी नू वेख के मैंनू कोई खुशी नहीं होई मैं ओना दी महमा क्यों करां जो प्रबुदे नाम नू त्याग के होरना नाल जुड़े होई हन पिखा आखदा है वाहि गुरुने मैंनू सत्गुर नाल मिला जता है हे गुरु देव होण जिस्तरा तू मैंनू रखेंगा ओस्तरा ही मैं रहन दा है सुसा संकर जी एह सवय्या शेरी गुरु गरंसाव जी वेच तीजे महले दे सवय्या वेच है पिखा पट तीजे गुरु जी पास आया आप गुरु बन दिख्या देओ मेननो अपना सेख बनाओ ते उपदेश उचारन करो शांती प्राफ्त करन लई इस विशेश पंथनो जित्थे कित्थे लब दे रहे हैं हुन ठाक गए हैं प्राफ्त नहीं होया है हे वेदो तुसी मनुखा तन तार के मेरे पास आये हो तुसी आप ही ब्रामदा निर्ना करो अथे पार ब्रामदा स्रेश्ट जास परकाशित करो हुन तुसी मनुखा श्रीर पाया है तो अनू कुझ हंकार हो गया सी उस दा फाल पाया है ब्राम रूप शिरी गुर्णानक देव जी ने कल जूग वेच नार्श रूप तार के बहुत सेवकांदा कले आन किता गुरु देव जी ने वी मनुखा शिरीर तान किता सी मनुखी पाशा वेच सुधार के बाणी वी रचना करो उस वेच गूरु देव जीदा जास करो अते होन अपने मुख नाल उचारन करो फिर थानू असी अपना सिख मनों देहां फिर चेत वेच सुखा दी सार शांती पाओ जगत वेच तो अटा नाम सथाई रूप वेच रहेगा जो महान उतम गरत बनेया है उस देविच लिखांगे एह सुण के परसान होके हाथ जोड़ के पुछा किरपा दे सागर किस टांगना लिखे पहला सानू दसो असी पहला सामे लिए उस रिती अनुसार सारे शिरी गुरु जी दी कीरती सुंदर अते नमी बनावाँगे महालाव सानू ए होएगा आप जी सानू दीन जान के किरपाता रोगे शिरी गुरु अरजन देव जी ने आप जो स्वईय बनाए सान पहला ओ लिखवाए फिर सारे पाट गुरु से मरके अते मान वेच बड़ा उत्षाप आरके आपने सुईय लिखन लगे अरामब वेच शिरी गुर नानक देव जी दा स्रेश्ट जास बहुत बरकार उना ने बनाया शिरी गुर नानक देव जी नू ब्राम रूप करके वर्नन किता शिव ब्रमा आध जिस दा गान करदे हन बहुत चाल दे सवईय देसी पाशा वेच बनाये अते नाल नाल महातम वी उचारन किता जड़ा पड़े सुने वड़ा फाल प्राप्त करे जिसनू वेद बेयांत बेयांत केंदे हन उसनू कोई कोई ही बेयां कर सकदा है शेशनाग अते सरसोती भी उसनू आंत नहीं पासकी अते जोगी सदा ही उसनू खोज़दे रेंदे है फिर शिरिगुर अंगर देव जी दा जासवारनन करके बहुत परकार ओना दे गोण परगट किते फिर आपनी बाणी वेच शिरिगुर अमरदास जी दी कीरती बहुत सुंदर बनाई कुसम बसान्त गांग तरांग दे बेयांत गोण परगट किते शिरिगुर अमरदास जी बारे लिखया के तो अड़े बराबर होर कोई नहीं तो अटी उपमा तो अनू ही बनाऊंदी है शीरी गुरू रामदाश जी दे गुणा दी कीर्ती भी विशाल रची तान तान सत्गुरू जी जगर दे स्वामी होय हन जीना ने भी ओना दे दर्शन कीते उस दे पापांदा नाशो जान्दा सी फिर शीरी गुर अर्जन देव जी दा स्रेश्ट जास्बनाया अते एह दस्या के पंजा गुर सहबाना वेच इक कोही जोथ है ओ तरंदी तो या हन ते तरती वांग ती रजवान हन अते परम किर्पालू वड़े पौरोब कारी हन 122 वई राजके पंजां गुरू सहबाना दा स्रेश्ट जास्बनाया फिर सारी अपनी रचना अपने मन वेच परम प्रेम उपजा के शीरी गुर अर्जन देव जीनु सुणाई फिर चर्ण कवला ते बंद्रा कीती ते सारे पाट बहुत दीन हो गए अपने चेत वेच सेख बंड़ना चोंदे सन ताके ओनादे चेत वेच शांती आजावे शीरी गुर अर्जन देव जी ओनादी केर्टनू शीरी गुरू ग्रंसाज जी वेच लिखा के बहुत परसान होए सारे नू मुँ मंगियां बराधन दितियां यते सिखी बख्ष के शांत मई कर देते सारे परमदूर हो गए यते सारे निर्मल हो गए शीरी गुरू जासते एह फाल पाया कई दिना बाद नीजी शीरी चटके पहला वांगी वेद रूप हो गए शीरी गुरू गरंज साहव जी वेच सारे सवईय लिखवाए गए आंत विच सारा गरंज साहव लेखके मुंदावनी शवद लेखके बंद कर देता मानो एह बाणी नू बंद करन दी मोहर सी बंद करन उपरांद सारे राग शिरीगुर अरजन देव जी महराज पास चालके आए अते ओना दी बेंती करन ते शिरीगुर अरजन देव सहभ जी महराज जी ने राग माला शिरीगुरु गरंज सहभ जी वेच सब तों आखिर ते शामिल की थी पावजल तरन वास्ते ये वड़ा जहाज है प्रभु किर्पा नाड मनुख पावसागर नो तर जान्दा है सो सास अंगजी कई सेख इस राग माला दोते शंका भी कर दे हैं पर सोचन वाली गल एह है के तान तान शिरी गुरु गोविन सेख साहब जी महराजी ने जो तो अंतर त्यान हो के दमदमा साहब शिरी गुरु गरंसाहब जी दी बीड पाई मनी सेख जी तों लिखवाई ता उस वेच नोमे पाशा ता अनतान शिरीगुरु तेग भाहदर साहिब जी दे शबल शामल किते अते रागमाला भी उस वेच शामल किती सो संगत नू कोई भी शंका नहीं करना चाईदा ओना दा तान जनम है जीनाने प्रेम तारन करके अपने हाथ नाल लेके अपने हाथ नो सफल कर लिया है जेड़े प्रेम नाल पढ़ दे हन ओहो देल वेच बहुत परसन होंदे हन पलकाँ चमकन नाल नैना वेच जाल आ जान्दा है इन्ने परसन होंदे हन माननों अम्रदी बर्खा होंदी है सारे विश्यानों छड़ दे हन अते गुणानों विचार दे हन जेडे मनुख एक मान स्थेर होके सुन दे हन ओह मनुख तरजान दे हन ते फिर दुवारा जनम नहीं लेंदे सो सा संगे जी अथेक कल नोट करन वली है के राग माला दे पाद जोड शीरी गुरु गरंसाइब जी दे उन सारहन करतार पुरु वाली बीड वेच राग माला ते बाकी सारी बानी दी लेखत इको हथ दी है पाई बन्नो वाली बीड जिसनो गुरु जीने खारी बीड कहा सी उस विच भी राग माला दर्ज है इस तो हैस पष्ट है के शीरी गुर अर्जन दे वीदे समय भी खिमा करने जी वाहि गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की फते